सो लाइट गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो के V23 Pro device के अंदर आप जो है डायलर थीम्स कलर कैसे कर सकते हैं, लाइक डायलर थीम्स को चेंज कैसे करेंगे। और हम इसमें एक कलरफुल थीम्स लगाने वाले हैं। उसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर और आपको सर्च बार में टाइप करना होगा डायलर थीम्स, तो आपको काफ़ी सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। हालांकि मुझे अपने डायलर थीम्स को ग्रीन करना है तो इसलिए हम ब्लैक ग्रीन वाले को सेलेक्ट करेंगे। और ये ऑलमोस्ट ग्यारह एम बी के समथिंग इसको साइज़ है इस एप्लीकेशन की। हम इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेते हैं और जब तक ये इंस्टॉल्ड हो रहा है आप भी अपने फ़ोन के अंदर इसे इंस्टॉल कर लीजिए। हालांकि हमारा इंटरनेट थोड़ा सा फास्ट है तो ये बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी हमारे फ़ोन के अंदर डाउनलोड हो चुका है। देख सकते हो इंस्टॉल भी हो जाएगा बहुत ही आसानी से। अब यहाँ पर इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने पे इसका यूज़ इंटरफेस काफ़ी ईजी टू यूज़ है, कोई भी इसे ईजिली डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकता है। तो लोडिंग लेने के बाद हमारे पास इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा जिसमें आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे, सिर्फ स्क्रॉल करना है। तो अभी देखो यहाँ पर ऑलमोस्ट डन हो चुका है। एड्स वगैरह आएंगी तो आपको एड्स को यहाँ से कट कर लेना है, तो मैं यहाँ से एड्स को स्किप कर लेता हूँ। इसके बाद हमारे पास इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। सिंपली स्क्रॉल डाउन करेंगे इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पर इस एरो पे प्रेस करेंगे। फिर से अगर एड्स आती हैं तो आप इसको कट कर लेंगे यहाँ से दोबारा। तो मैं इस एड्स को अगेन कट कर देता हूँ। अब जो भी कलर आपको पसंद है, अप्लाई थीम है, आपको इस तरह से बता रहा है कैसे कैसे करना है। फिलहाल हमें जो भी कलर्स पसंद आते हैं, मान लीजिए मुझे एक ग्रीन वाला पसंद आ रहा है तो हम इस ग्रीन क्राइसल ब्लैक ग्रीन वाले को हम क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर डाउनलोड वाला एरो है, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। जहाँ पर हमें प्ले स्टोर में लेके आ जाएगा। यहाँ पर हमें एक एप्लीकेशन और इंस्टॉल करनी होगी, उसके लिए इंस्टॉल पे हम क्लिक करेंगे और हम इस एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर लेंगे। हालांकि जो मेन एप्लीकेशन है उसका डाउनलोडिंग लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। दो एप्लीकेशंस की इसकी रिक्वायरमेंट होगी, दोनों को आप इंस्टॉल कर लेना। दोनों का प्ले स्टोर से प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है लिंक और डिस्क्रिप्शन में भी है, दोनों जगह से कर सकते हो। सिंपली ओपन करेंगे, डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद हमारे पास कुछ इस एप्लीकेशन का भी यूज़ इंटरफेस ऑलमोस्ट सेम होगा। तो यहाँ पर भी कुछ लोडिंग हो रही है, थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। इसके बाद में आपको एक और एप्लीकेशन लास्ट इंस्टॉल करनी होगी जिससे हमें जिसमें हमें अप्लाई करना होगा इस थीम को। तो एड्स आ रही हैं, एड्स को हम यहाँ से क्लोज़ करेंगे, स्किप। इसके बाद हमारे पास इस तरह से फिर से डेमो आ जाएगा। इसके बाद इस तरह से स्किप करके गेट स्टार्ट पे क्लिक कर लीजिए या फिर यहाँ से क्लिक करेंगे। फिर से एड्स आ रही हैं, एड्स आपको देखनी पड़ेंगी गाइस, क्योंकि एड्स आती हैं तभी ये लोग पैसे लाइक जो भी अर्न वगैरह करते हैं इससे करते हैं, इसलिए सारी चीज़ें फ्री होती हैं। इसके बाद अप्लाई थीम का ऑप्शन है, इसके बाद इस तरह से प्रेस करेंगे। अभी जिस भी थीम्स को हमें अप्लाई करना है सिंपली अप्लाई थीम पे क्लिक करिए। अब हमें स्टा, स्टार्ट इंस्टॉल पे क्लिक करना है और ये एक एप्लीकेशन हमें और इंस्टॉल करनी है। यहाँ पर ऑन प्ले स्टोर है, इसको प्रेस करके यहाँ पर फ़ोन डायलर वाले को आप यूज़ करेंगे और हमने इसको भी डाउनलोडिंग पे लगा दिया। हम वेट करते हैं, तब तक आप भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। तब तक ये डाउनलोड होता है तब तक हम वेट कर लेते हैं।
गाइज ऐप हमारा डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल्ड हो रहा है और ये कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ से हम जस्ट ओपन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारे पास वन स्वाइप टू कॉन्टैक्ट आ जाएगा, जिसमें हमें नेक्स्ट नेक्स्ट करना है, सबको नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर इन्हेंस्ड कलर आईडीज़ है, आप इसको एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद कॉन्टैक्ट का परमिशन है, इसको अलाउ करेंगे। आपके पास सभी के सभी जीमेल आईडीज़ आ जाएंगी। एक जीमेल आईडी से आप इसमें साइन इन कर देंगे। तो चलो हम फटाफट जीमेल आईडी से साइन इन इसके अंदर कर लेते हैं। तो मैंने गाइज यहाँ पर जीमेल आईडी सेलेक्ट कर दी है। अब यहाँ प्लीज़ वेट करना है। यहाँ पर अपग्रेड का ऑप्शन आ रहा है, आप चाहें तो इसको अपग्रेड कर सकते हैं और इसमें एड्स वगैरह भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि मैं कंटिन्यू विथ एड्स करूँगा। इसके बाद हमारे पास परमिशंस की रिक्वायरमेंट आएगी, सब कुछ सेट करना होगा। यहाँ से अलाउ करेंगे इसको। नेक्स्ट हम यहाँ से भी इसको ड्रॉप वाले पे क्लिक करके यहाँ से इसको कर देंगे। अब यहाँ से बैक आएंगे अगेन। इसके बाद हम यहाँ से इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट कर देंगे। इसके बाद लास्ट वाला जो है नोटिफिकेशन वाला, इसको भी हम यहाँ से ऑन करेंगे। टर्न ऑन हमने कर दिया, अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पर प्रॉपर हो चुकी है और यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और हमारे पास एक इंटरफेस आ जाएगा, जिसको हमें यहाँ पर डेमो दिखा रहा है। आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और आपका जो कॉन्टैक्ट पेज है ओपन हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो पेज है आपके होम स्क्रीन पर ही रहेगा। देखो यहाँ पर मैं अगर कट कर दूंगा, अभी फ़िलहाल ये ओपन नहीं हुआ प्रॉपर, मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ। अब हमारे पास देख सकते हो ये जो कलर्स है, एक्चुअली हमने रेड वाला यहाँ पर पहले अप्लाई करा था, इसलिए रेड वाला आ चुका है। तो कोई ना, अगर आपके पास यहाँ पर रेड वाला पहले से, मैंने मेरे फ़ोन के अंदर ये रेड वाला एप्लीकेशन है पहले से इंस्टॉल्ड और मेरे फ़ोन में अप्लाई भी पहले से था, इसलिए यहाँ पर रेड वाला हुआ। अदरवाइज़ हम ग्रीन वाला भी कर सकते थे। और आप जिस भी तरीके से जो भी यूज़ करेंगे थीम्स, उसी तरीके से एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा और अप्लाई आप यहीं से कर सकते हैं। और इसमें यूज़ करने के लिए आप जो है इस बाय डिफ़ॉल्ट ड्रॉप कॉल वाला यूज़ करेंगे, ऐसे आप कर देंगे तो कॉन्टैक्ट आ जाएगा। आपके सारे के सारे रिसेंट बटन या फिर किसी को कॉल लगाना तो आप यहीं से भी लगा सकते हैं। तो ईजिली आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर कॉल क्लिक करेंगे, सिम वन सिम टू आ जाएगा, जिससे आप चाहे उससे कॉल कर सकते हैं। I think आप समझ गए होंगे कैसे करना है। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो इसके रिगार्डिंग तो नीचे कॉमेंट सेक्शन है, आप हमें कॉमेंट करके पूछ सकते हैं।